उधारण 13 वर्ग समिकरण एक्स की घात 2 रिन 5 बटा 2 एक्स रिन 3 बराबर 0 को हल कीजिए हल एक्स की घात 2 रिन 5 बटा 2 एक्स रिन 3 बराबर 0 या एक्स की घात 2 रिन सर्वमिकर का प्रयोग करने के लिए एक घात 2 रिन 2 ए भी होता है तो ए हमारे पास एक्स है तो हम यहाँ पे 2 एक्स लिख लेते हैं सबसे पहले उसके बाद क्यूंकि अंच में 2 है नहीं 2 नहीं होने के कारण हम यहाँ पे 1 बटा 2 लगाएंगे क्यूंकि हमने यहाँ पे 2 का प्रयोग की है सर्वस्वमिकर बनाने के लिए तो गुणा एक बटा 2 और इसके बाद हमारे पास 5 बटा 2 अतिरीक्त है तो गुणा 5 बटा 2 रिन 3 बराबर 0 यहाँ अब हम रिन 3 का पक्षांतर करेंगे तो एक की घाद 2 रिन 2 एक्स गुणा यह हो गया आपका 5 बटा एक गुणा 5 बटा 4 और 3 का पक्षांतर करेंगे तो रिन 3 दायपक्ष में जाके 3 बन जाएगा दो एक्स के गुणांग 5 बटा 4 का वर्ग दोनों पक्षों में जोडने पर हमें प्राप्त होंगा एक्स की घाद 2 रिन 2 एक्स गुणा 5 बटा 4 धन हम 5 बटा 4 दो एक्स का गुणांग 5 बटा 4 का वर्ग दोनों पक्षों में जोडेंगे तो तीन धन पांच बटा चार की घात दो या यहां पे हम सरस्वमिका का प्रयोग करेंगे एकी घात दो रिन दो ये ए गुणा बी धन बी का वर्ग बराबर होता है ए रिन बी बी है हमारा पांच बटा चार का घात दो बराबर तीन धन पांच का पांच बटा चार का वर्ग बराबर या पांच बटा चार का घात दो बराबर पांच पंचे पच्चीस बटा चार चौक सोला हमने यहां सरस्वमी का का प्रयोग किया है चूंकि एक्स की घाद दो रिण दो एक्स ए धन एकी घाद दो बराबर एक्स रिण एकी घाद दो होता है या एक्स रिण पांच बटा चार की घाद दो बराबर हम यहां लगुत्तम निकाल लेंगे तो लगुत्तम आया सोला और सोला को एक से भाग देंगे तो सोला तिया अड़तालीस धन पच्चीस या एक्स रिण पांच बटा चार की घाद दो बराबर तिहत्तर बटा सोला यह एक्स रिण पांच बटा चार बराबर धन रिण वर्गमूल तिहत्तर बटा सोला आगे देखते हैं हमने प्राप्त किया था एक्स रिण पांच बटा चार बराबर धन रिण वर्गमूल तिहत्तर बटा सोला यह एक्स बराबर पांच बटा चार धन रिण वर्गमूल तिहत्तर बटा सोला धन चिन धन चिन लेने लेने पर एक्स बराबर पाँच बटा चार धन वर्ग मूल तिहत्तर बटा शोला या एक्स बराबर पाँच बटा चार धन वर्ग मूल तिहत्तर बटा चार या एक्स बराबर लगुत्तम आया हमारा चार पाँच धन वर्ग मूल तिहत्तर उसी तरह से रिण चिन लेने पर एक्स बराबर पाँज बटा चार रिण वर्ग मूल तिहां तर बटा सोला या एक्स बराबर पाँज बटा चार रिण वर्ग मूल तिहत्तर बटा वर्ग मूल सोला का चार हुआ या एक्स बराबर लगुत्तम अमरा चार पाँज रिण वर्ग मूल तिहत्तर तो यहाँ पर X के दो माना है X बराबर 5 धन वर्गमूल 73 बटा 4 एवं X बराबर 5 रिण वर्गमूल 73 बटा 4 तो यहाँ इस सुधारण का हल होगा